बॉलिवुट के नन्हे नवाब तैमूर अली खान पटादी जब भी नजर आते हैं अपने फैंस के बीच तैमूर अली खान पटादी को देखा जाता है बहुत ही अनोखे अंदाज में तैमूर अक्सर ही दिखाई देते हैं बहुत अनोखे रूप में तैमूर अली खान को अक्सर देखा जाता है जब वो बहुत जादा अलग होते हैं अलग अंदाज में होते हैं तो अलग-अलग expressions भी देते हैं केर यहां जब बात हो रही हैं तैमूर अली खान पटादी के बारे में तो आपको बता दे जानकारी यहां हम आपको दे दे यहां पर आपको हम जानकारी दे दे की कैसे इस बारे में खबरे लगतार आ रही हैं यहां पर खबरे आपको देना चाहें के हम इस रिपोर्ट में तैमूर अली खान की expressions को लेकर कितनी जदा क्यूट क्यूट फोटोज वारल हो रही हैं तैमूर की यह फोटोज दे कर आपको हैरानी जरूर होगी लेकिन तैमूर अली खान पटोदी के बारे में हम आपको बताना शाहेंगे कि अपनी मॉम की गोच से उठकर वो जब नजराएं लोगों के बीच तैमूर अली खान पटोदी को देखा गया मॉम से हटकर अपनी expression स मौम के सामने डैडू सैफ के सामने पूरी की पूरी लाइम लाइट बटोरते यहाँ पर तैमूर को आप देखकर समझ गए होंगे क्यों आखिर कहा जा रहा है कि तैमूर वाकई में सबसे अलग सबसे अनुखा अंदाज बेश कर रहे है वल यह देखकर तो आपको हैरानी जरूर होगी लेकिन तैमूर अली खान पटादी एक्सप्रिशन देते वे लोगों के बीच मीरिया को टीज करते नजर आए है करीना तैमूर और सैफ के ये पोटो वारल हो गई है वहीं यश जोहर करन जोहर के बेटे यश जो तैमूर के चाइल्ड हुट के फ्रेंड बन चुके हैं वो तैमूर के चाइल्ड हुट को खास बनाने में उनके साथ कैसे वक्त गुजारते हैं एक्सप्रिशन किंग तैमूर अली खान पटादी को एक्सप्रेशन प्रिंस कहा जाता है क्योंकि एक्सप्रेशन के मास्टर है वो तैमुर को लेकर भाक्ती वी करीना उन्हें गोद में उठा कर जब गाड़ी से बाहर निकालने के बाद उन्हें अंदर ले जाती नजर आए तैमुर उनकी बात बेलकुल मानते हुए नजर नहीं आ रहे थे क्योंकि तैमुर अलिखान बिजी थे मीडिया को टीज करने में जिनने काफी मज़ा आ रहा था मीडिया और कैमरा को देखर कुछ ऐसे एक्सप्रेशन देते वे किसी में वो टीज करते वे मीडिया को हाई पर्ज ला रहे हैं नेक्ष्णाना इन्युज़ूम सट्रफ दिकली।